अच्छा इल्तिजा, मैंने एक अखबार में आपका इंटरव्यू पढ़ा, उसमें आपने कहा, और ये बात बड़ी लाजमी भी लगी थी कि सबको मिलकर लड़ना चाहिए, अलायंस होना चाहिए, बट वो अलायंस हुआ नहीं। आप उस कोलिशन के बाहर हैं, कांग्रेस और एनसी से बाहर हैं।
क्या आप अभी भी माता-पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता-पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three nine seven five six double one पर कॉल करें।
आर यू डिसअपॉइंटेड कि ये ठीक नहीं हुआ, india alliance एक साथ मिल, मिलकर लड़ता तो शायद बेहतर होता?
It's not just about seats Ashish. जब पीएजीडी बना भी था, महबूबा जी ने रिपीटेडली कहा कि हमारा बड़ा एक मकसद है, सीट हासिल करना हमारा मकसद नहीं है, हमारा ये मकसद है कि जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं उनके हुकूक, उनकी आइडेंटिटी हम कैसे प्रोटेक्ट करें। तो अलायंसेस बनती हैं, टूटती भी हैं, न्यूज में आता रहता है, but at the end of the day एक जमात को अकेले ही चलना होता है। बट जैसे यहाँ एनवायरनमेंट है जम्मू कश्मीर में, unity was the best option and unity is the best option moving forward.
एक दो अखबारों में जब मैं यहाँ कश्मीर आया तो मैंने एक दो अखबारों में ये पढ़ा कि कांग्रेस ने डिच किया, कांग्रेस चाहती तो आप उस अलायंस का हिस्सा हो सकती थी। आपको लगता है इसकी गुंजाइश अभी भी अगर कांग्रेस से बातचीत हो?
आशीष, तू तू मैं मैं करने का कोई पॉइंट नहीं है। महबूबा जी ने कल भी कहा कि if they want तो हम इकट्ठा चलेंगे। इनफैक्ट she said कि अगर वो अग्री करते हैं हमारे एजेंडा के साथ तो हम सारी सीट्स छोड़ देंगे। तो महबूबा जी को ऐसा नहीं है कि उनको कुछ इलेक्टोरल ग्रीड है या लालच है, बाकी पार्टीज का मैं नहीं कह सकती हूँ, लेकिन we always stood for unity, but at the end of the day अगर कोई आपके साथ नहीं चलना चाहता है तो that is their problem, that's their opinion.
Votes divide होंगे इससे, इसकी चिंता है?
I don't know, I mean electorally you know every constituency varies, आप जनरलाइज सारी कॉन्स्टिट्यूंसीज को नहीं कर सकते हैं, लेकिन ऑफ कोर्स इससे वोट कहीं ना कहीं डाइल्यूट होता है। मुझे लगता है अगर पीएजीडी इकट्ठा होके इलेक्शन लड़ती तो it would have been a clean sweep, because लोगों को यहाँ पीएजीडी से ही उम्मीद थी।
बीजेपी पहली बार गुंजाइश ढूंढ रही है जम्मू कश्मीर में डीलिमिटेशन के बाद, और वो ये भी क्लेम करते हैं कि कोशिश है कि पहली बार यहाँ पर हिंदू चीफ मिनिस्टर दिया जाए। आपको लगता है बीजेपी वैसा परफॉर्म कर पाएगी जैसा वो सोच रहे हैं?
ढूंढते रहेंगे वो अपनी जगह, उनको मिलने नहीं वाली इस बार। वो एड आता था ना, ढूंढते जाओगे, तो उनकी हालत वही खस्ता है। और आप क्या कह रहे हैं, लोकसभा इलेक्शन में फिर उन्होंने अपने कैंडिडेट्स क्यों नहीं खड़े किए? In all of Kashmir they had proxy candidates. उनको इतना डर लग रहा था, महबूबा जी तक का इलेक्शन उन्हें पोस्टपोन करके एलजी साहब हमारे सारे कम्युनिटीज को बुला के कहते थे कि महबूबा जी को वोट नहीं डालना है। तो इनको पता है इनके पांव तले जमीन खिसक रही है, अब आप जो भी करना चाहते हैं आप कर लें, हाथ पांव जितने मारने हैं मारिए, but BJP is extremely unpopular now.
उनके लीडर्स आते हैं तो आपकी लीडरशिप पे हिट आउट करते हैं।
लीडरशिप पे ही नहीं, खानदानी राज का राग, वो जो अलाप उनका चलता रहता है गजल की तरह on loop, so that's fine, उनका अपना ओपिनियन है, बट उनने क्या काम किया है आशीष?
2018 से यहाँ गवर्नर रूल है, तो उनने क्या किया, क्या अचीव किया? हाल ही में
वो कहते हैं कि डेवलपमेंट हुआ है, टेररिज्म कम हुआ है, पत्थरबाजी बंद हो गई।
क्या आशीष दीपक सिंह साहब जो गुजरे, I think he was hardly 24 group captain, पिछले हफ्ते इतने लोगों की मौत हो रही है और ऐसे एरियाज में जम्मू, राजौरी, पुंछ, डोडा, जहां मिलिटेंसी का नामो निशान नहीं था। तो आप एक चीज बोल रहे हैं लेकिन हकीकत तो कुछ और है। आप हकीकत दफनाना चाहते हैं, हकीकत कभी भी आप दफना नहीं सकते, वो कहीं ना कहीं उभर ही आती है।
नेशनल कॉन्फ्रेंस उमर, एक सवाल जरूर पूछना चाहूंगा। उमर अब्दुल्ला साहब ने कहा कि राम माधव जो आए हैं वो पीडीपी से दोबारा बातचीत करने, करने के लिए आए हैं, क्योंकि बीजेपी और, अ, पीडीपी का जब पिछली दफा अलायंस हुआ था तो उसमें राम माधव जी ने बड़ा अहम भूमिका निभाई थी।
बोलने को वो कुछ भी बोल लें, मुझे तो इस पे टैक्स नहीं पे करना है तो मैं क्यों रिएक्ट करूं? बोलने को तो कोई कुछ भी कहे कि मैं, अ, मैं चिड़िया हूं तो मैं चिड़िया हूं क्या, तो मैं क्यों प्रूव करूं कि मैं क्या हूं या हमारी पार्टी किसके लिए, किसके साथ स्टैंड करती है। As far as I know we are fighting these elections alone.
महबूबा मुफ्ती जी ने अपनी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिल्कुल क्लियर कहा कि ना तो पोस्ट पोल अलायंस होगा बीजेपी के साथ जाने का, लेकिन मैं पोस्ट पोल अलायंस की गुंजाइश कांग्रेस एनसी के साथ आप लोग जा सकते हैं क्या, अगर ऐसी नौबत आई, अगर कोई जरूरत पड़ी?
आशीष, पूरे पीडीपी जमात में मैं एक छोटा पुर्जा हूं, मैं एक छोटी मछली हूं। आप इतने बड़े बड़े सवाल कर रहे हैं, बड़ी मछली से पूछिए। ये पार्टी की प्रेसिडेंट ही आंसर कर सकती है। I am too small, it's above my pay grade to answer this question.
पूरे कश्मीर की अगर बात करूं, जम्मू और कश्मीर, सबसे ज्यादा अगर टॉप थ्री कोर इश्यूज जो आपको लगता है जिस पे जनता इस बार निकल करके वोट वोट डालेगी, जिस पे मैंडेट आएगा, वो आपको क्या लगता है?
अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी है, जो रिसोर्सेज का खतरा है, आइडेंटिटी का खतरा है, हमारी शनाख्त का खतरा है, you know, जो इलेक्ट्रिसिटी ने आप देखिए बहुत सारे इश्यूज है, बेरोजगारी है, इलेक्ट्रिसिटी है, वाटर तक प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। लोगों को यहाँ लगता है कि उनके रिसोर्सेज सारे बाहर के लोगों को दिए जाएंगे। So this is the main core issue and this is related to the abrogation of 370 only.
Women folk निकलेगा, आपको महिलाओं का वोट मिलेगा, बड़ी पॉपुलर हैं आप उन लोगों में।
देखिए, popular, uh, you know, does not necessarily translate into, you know, being elected. That's something that I've seen. But औरतें आती हैं मुझे कश्मीरी में कहते हैं नाल मुत, आके हक किस करती हैं पूरा अच्छे से, तो they love me and whether they vote for me or not, it doesn't matter. Their affection means everything to me. इतनी जब आपको इज्जत मिलती है तो बहुत बड़ी चीज होती है। बिकॉज मैं आपको सच में बताऊं, पॉलिटिशियन से लोग थोड़ा सा ऊब चुके हैं। I have to be honest with you. So जब मुझे प्यार मिलता है, it is a compliment for me.
जो ऊब चुके हैं उसको सुधारने के लिए इल्तिजा क्या करेंगी?
उनको होप दूंगी, जो ब-, पहले गलतियां हुई हैं उनको सुधारने की कोशिश करूंगी, जो इनके मसले हैं उनका मैं कोशिश करूंगी कि रिड्रेसल हो। जो 5 साल से यहाँ बाबूडम चल रहा है, बाहर से आप लाके किसी को एलजी बनाया, वो यूपी के हैं, वो आके हमारे सर पे सवार हैं, वाइसरॉय की तरह बैठे हैं। So we want to give a sense of relief, security and dignity to the people. इनकी इज्जत हमें बचानी है। इश्यूज तो हैं ही, लेकिन जो इज्जत है, सबसे पहले इज्जत होती है, डिग्निटी होती है। We are going to fight for that.
Iltija, अपनी जीत और राज्य में सरकार बनाने को लेकर आप कितनी कॉन्फिडेंट हैं?
अरे Ashish, you are putting the cart before the horse. अभी तो मैंने फॉर्म भरा भी नहीं है। Let's wait, let's see what happens, but इंशाअल्लाह मुझे होप है कि ये लोग, अ, मुझ में भरोसा रख के मुझे असेंबली भेजेंगे एंड वहां मैं इनकी जो हकीकत है सबके सामने रखूंगी।
और सरकार आप लोग बना सकेंगी?
अरे आशीष, आई टोल्ड यू, मैं पीडीपी में
नहीं, जिस तरह लोगों का प्यार मिल रहा है उसके आधार पे आपको, उसके बेसिस पे क्या लगता
इंशाअल्लाह we'll see, we are fighting to win. कोई भी इलेक्शन हारने के लिए तो नहीं लड़ता है ना, so we are fighting to win.
है? यहाँ पर लोग बहुत सारे इकट्ठा हैं। अ, अरशद भाई दिखाइए जो इल्तिजा की बात सुनने आ रहे हैं, और ऐसा मैं हर गांव में देख रहा हूं जहां भी वो जा रही हैं। बिजबेहरा से इस बार चुनाव लड़ रही हैं। मेरी भी शुभकामनाएं आपके साथ।
ABP NEWS आपको रखे आगे।